नमस्कार, Vismi kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ बंडे की सब्ज़ी। बंडे को kand भी बोला जाता है। हमारे यूपी पूर्वांचल में बंडा ही बोला जाता है, तो मैं अभी तो बंडा ही मेंशन कर रही हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मसाले के लिए मैं एक बड़े साइज़ का लहसुन छील ली हूँ और इसके बाद से मैं इसके अंदर सूखा मिर्चा डाल दूँगी। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हो तो और ऐड कर सकते हैं। एक बड़े चम्मच से मैं यहाँ सरसों ले लूँगी। छोटे चम्मच से एक चम्मच जीरा, एक चम्मच साबुत धनिया, स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्च। इन सारे मसाले को मैं मिक्सर ग्राइंडर में डाल के इसका पेस्ट बना लूँगी। पेस्ट एकदम बढ़िया से बनाना है, ऐसा नहीं होना चाहिए कि सरसों इसमें दरदरा पीसा हो। यहाँ मैं एकदम थिक पेस्ट बना के तैयार कर ली हूँ। देखिए सरसों बिल्कुल दरदरा नहीं पीसा है, एकदम परफेक्ट तरीके से मैं यहाँ पेस्ट बनाई हूँ। मसाले को साइड में रख दूँगी और मसाले का पेस्ट बना के थोड़ी देर छोड़ देने से मसाला फूल जाता है, जिससे टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। यहाँ मैं दो बंडा ली हूँ, दोनों बंडा लगभग आधा केजी के आसपास है और इसको मैं छील लूँगी। अगर आपके हाथ में खुजली होती हो तो आप इसको बॉयल करके यूज़ करें, मेरे हाथ में नहीं होती है तो मैं तो नॉर्मल ऐसे छील ले रही हूँ। इसको मैं कट कर लूँगी अच्छे से। कटिंग का वीडियो एक बार देख लीजिए। आपको जिस शेप में चाहे उस शेप में इसको कट कर सकते हैं, बस थोड़ा मोटा ना कट करें, पतला ही इसको कट करें, क्योंकि बहुत सारे बंडे ऐसे हैं जो गलने में टाइम लगाते हैं। तो अगर आपका बंडा बढ़िया से नहीं गल पाता है तो आप उसको कुकर में सीटी भी लगा देंगे तो अच्छे से गल जाएगा और सॉफ्ट हो जाएगा। यहाँ मैं सारे बंडे को अच्छे से कट कर ली हूँ और अब मैं इसको साइड में रख दूँगी। कढ़ाई जब गर्म हो जाएगा फिर इसके अंदर मैं सरसों का तेल डालूँगी। बंडे की सब्ज़ी आप सरसों के तेल में ही बनाएंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा फिर मैं इसके अंदर एक पिंच मेथी के दाने डाल दूँगी। मेथी के दाने का कलर चेंज हो जाएगा, फिर ये जो मसाला है इसका पेस्ट डाल दूँगी और इसको मिक्स कर लूँगी। गैस का फ्लेम मीडियम से लो की तरफ रहेगा और इस मसाले को अच्छे से भून लेना है। मसाला जब अच्छे से भुन जाएगा फिर मैं इसके अंदर एक बड़े साइज़ का टमाटर का प्यूरी बना के इसमें ऐड करूँगी। आप टमाटर को स्किप करके चाहे तो आम का अचार का पेस्ट बना के डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। टमाटर डालने के बाद से इसको मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद से फिर से मैं मसाले को अच्छे से भून लूँगी। बंडे की सब्ज़ी बनाते टाइम सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है मसाले को भुनना। आप जितना ही अच्छे से मसाले को भुनेंगे उतना ही आपका बंडे की सब्ज़ी में स्वाद आएगा।
मसाले को भुनने में मुझे 10 से 12 मिनट का टाइम लगा है और इसका देखिए टेक्सचर कैसे हो गया है और ये मसाला एकदम परफेक्ट तरीके से भुन चुका है और अब मैं इसके अंदर बंडा डाल दूँगी। बंडा डालने के बाद से इसको मिक्स करना है। बंडा डालने के बाद से इसको मिक्स करें और फिर कवर करके दो से तीन मिनट के छोड़ दें, फिर चलाएँ और दो से तीन मिनट के लिए फिर ऐसा आप छः से आठ मिनट तक का प्रोसेस करें। और जब हमारा अच्छे से ये मसाला बंडे के साथ भुन जाएगा, फिर इसके अंदर पानी डाल दें। पानी की क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा ही डालें, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारा बंडा जल्दी गलता नहीं है तो पानी जल्दी सूख जाता है और बार-बार पानी डालने से टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और ज़्यादा पानी रहेगा तो हम गैस का फ्लेम तेज़ कर देंगे, जिससे पानी जल्दी से सूख जाएगा। तो पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे। पानी डालने के बाद से इसको मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद से गैस का फ्लेम मीडियम करके इसको छोड़ देंगे। और जब बंडा एकदम अच्छे से पक जाएगा तो आप करछुल की सहायता से इसको कट करके देखिएगा हमारा बंडा पका है कि नहीं। अगर नहीं पका रहेगा तो फिर से कवर करके पकाइएगा और पका रहेगा तो फिर बंद कर दीजिएगा। और पानी का टेक्सचर आप देख लीजिएगा कि आपको कितना गाढ़ा पसंद है। आपको जितना गाढ़ा पसंद है उतना ही गाढ़ा रखेंगे। आप एक बार kand या बंडे की सब्ज़ी इस प्रोसेस से बना के अपने घर वालों को खिलाइएगा और जो रिव्यू देंगे आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा कि घर वालों को ये बंडे की सब्ज़ी कैसी लगी। पानी डालने के बाद से इसको बीच-बीच में कवर करना है और हटाना है और चला देना है, फिर कवर करना है, फिर हटाना है, चला देना है और लास्ट में इसके ऊपर धनिया का पत्ता डालना है और कवर करके बंद कर देना है। अगर आपको मेरे बंडे या kand की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। kand की सब्ज़ी के साथ आप अरहर की दाल बनाएं और दाल को जीरा से तड़का लगा के खाएं और उसके बाद से टेस्ट देखें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए thank you so much.